हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Google Meet Kaise Use Kare, Google Meet कैसे इस्तेमाल करें। हम मीटिंग करने के लिए या क्लास करने के लिए अगर हम टीचर हैं तो हम Google Meet इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको जीमेल ऐप को ओपन करना है, वरना आप जीमेल वरना आप Google Meet एप्लीकेशन डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा ये वाला आइकन, इस पर टच करिए और आप गूगल मीट में यहाँ पे आ जाओगे। ग्रांट परमिशन कहेगा, परमिशन दे दीजिए, अलाउ कर दीजिए तीन चार बार। ऊपर आपकी जीमेल आईडी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है ये चीज़। अगर आपको एक न्यू मीटिंग क्रिएट करनी है, अगर आप एक बॉस हो, टीचर हो या आप न्यू मीटिंग क्रिएट करना चाहते हो तो न्यू मीटिंग पे आइए। तीन ऑप्शन मिलते हैं आपके पास, get a meeting link to share, start a instant meeting और शेड्यूल। नॉर्मली लोग पहला वाला करते हैं, तो get a meeting link to share पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप इसे कॉपी कर लीजिए, फिर आप इसको शेयर कर दीजिए अपने ग्रुप में या उस जगह पे जहाँ पे लोग इसे ज्वाइन कर सकें। इसके बाद यहाँ पे आपका जो मीटिंग का एक लिंक है आ जाएगा, इस पे आप टच करिए और आपका जो सेटिंग्स है खोलने को कहेगा, गो टू सेटिंग्स पे जाइएगा। इस पे बाद परमिशन अलाउ करिएगा, कुछ परमिशन अलाउ करने पड़ेंगे आपको। नीचे मिलेगा आपको ज्वाइन। ध्यान रखिए जो आइकन दिखा रहा है ये वाले, इनको अनेबल करना मत भूलिएगा। आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं यहाँ से, और मीटिंग लिंक दोबारा आ रहा है, आप इस लिंक को शेयर कर सकते हो। ज्वाइन कर लीजिए और इसके बाद ये ज्वाइन हो जाएगा। मैं पूरा करके नहीं दिखा सकता क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इसमें कोई दिक्कत आ सकती है, तो ज्वाइन कर लीजिए। इसके बाद आपका मीटिंग जो है शेयर हो जाएगी। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।